मुंबई में अपने यार दोस्तों के साथ फुटबॉल खेल रहे थे रणबीर, तभी कुछ फैंस ने उन्हें सेल्फी के लिए घेरा। उसी में से एक लड़की ने रणबीर को I love you कहा। देखे वीडियो। सिंगर मिका सिंह ने कराची में मुशर्रफ के करीबी के यहाँ परफॉर्म किया। सोशल मीडिया पर लोगों ने किया उनका इंसल्ट। रिपोर्ट्स के मुताबिक मिका ने अपने परफॉर्मेंस के लिए 1,50,000 अमेरिकन डॉलर चार्ज किया है। आज सारा अली खान अपना बर्थडे मना रही है और खबरें आई कि कार्तिक आर्यन बैंकॉक के लिए रवाना हुए हैं उन्हें सरप्राइज देने। आपको बता दें कि सारा बैंकॉक में अपनी अगली फिल्म कूली नंबर 1 की शूटिंग कर रही है। सामने आया वरुण धवन और सारा अली खान की अपकमिंग मूवी कूली नंबर 1 के पोस्टर्स। पोस्टर में सारा वरुण के साथ नजर आ रही है। सारा के साथ वाला पोस्टर शेयर करते हुए वरुण ने लिखा, सारा तेरा बर्थडे आया, बर्थडे के दिन मैं तेरे लिए पोस्टर लाया। वरुण ने एक और पोस्टर शेयर किया है जिसमें वो सर पर सफेद टोपी लगाए और गले में गमछा डाले सामान ढोने वाली गाड़ी पर खड़े नजर आ रहे हैं। इसे शेयर करते हुए वरुण ने लिखा, कूली नंबर 1, हट जा बाजू आया राजू। ये फिल्म 1995 में रिलीज हुई गोविंदा की फिल्म का रीमेक होगी। फिल्म में करिश्मा कपूर गोविंदा के साथ लीड रोल में थी। फिल्म का रीमेक 1 मई 2020 को रिलीज किया जाएगा। टाइगर श्रॉफ और ऋतिक रोशन ने छेड़ी ट्विटर पर जंग। उनकी आने वाली फिल्म वार का पहला पोस्टर आज दोनों ने सोशल मीडिया पर शेयर किया। ट्विटर पर दोनों एक दूसरे से भिड़ गए हैं और दोनों एक दूसरे को चैलेंज भी कर रहे हैं। टाइगर श्रॉफ ने वॉर का पोस्टर शेयर करते हुए लिखा, इस वॉर का विजेता कोई एक होगा, ऋतिक रोशन हारने के लिए तैयार हो। ऋतिक रोशन ने भी फिल्म का पोस्टर ट्विटर पर शेयर करते हुए लिखा, ये वॉर है, मैं बातें नहीं एक्शन करके दिखाऊंगा। 2 अक्टूबर को होगी आप लोगों से मुलाकात। पहली झलक धमाकेदार है। ड्रीम गर्ल के ट्रेलर लॉन्च पर साड़ी पहनकर पहुंचे आयुष्मान खुराना। उनका ये अंदाज देखने लायक था। इस फिल्म में आयुष्मान महिलाओं की आवाज में पूरी फिल्म में बात करते दिखाई देंगे। लॉन्च पर सुनिए इसका एक नमूना।
हेलो, मैं पूजा बोल रही हूँ और 13 को मैं होंगी तेरी।
इस कॉमेडी फिल्म में उनके साथ नुसरत भरूचा मुख्य भूमिका में है। 13 सितंबर को रिलीज होगी ये फिल्म। फिल्म अंधाधुन को मिले नेशनल फिल्म अवार्ड्स और उन्हें उसी फिल्म के लिए मिले बेस्ट एक्टर अवार्ड पर रिएक्शन दिया आयुष्मान खुराना ने। ड्रीम गर्ल के ट्रेलर लॉन्च पर दिया रिएक्शन।
I think बिल्कुल डिजर्व करते हैं। अगर कमर्शियल हिंदी सिनेमा में अगर आप देखें तो जिनकी फिल्में चल रही हैं वो किसी रीज़न से चल रही हैं, लोग उन्हें प्यार दे रहे हैं तभी चल रही हैं, नहीं तो नहीं चल सकती। और एक आर्टिस्ट एक बच्चे की तरह होता है, you have that child like quality, जब भी आपको अवार्ड मिलता है you get really excited. और but national award is something else because it is with the nation और उसकी अनाउंसमेंट टेलीविजन पे सबके सामने होती है। It's like board exams, लोग आपको बताते हैं आपको मिल गया है।
Award या फिर आपके कितने नंबर आए हैं। So it's just the same connotation, वही रेलेवेंस है। At the same time I was shooting that time जब नेशनल अवार्ड पता लगा मुझे मिला है। एंड जब मैं शॉट से वापस आए, in like 5 minutes there 40 missed calls. मैंने कहा क्या हो गया 10 मिनट के अंदर, तो they were like from different numbers. Then I started reading the messages, तो पता लगा नेशनल अवार्ड मिला है।
क्या जल्द होने वाली है आलिया भट्ट और रणबीर कपूर की शादी? ये सवाल आज सोशल मीडिया पर काफी चर्चे में रहा, क्योंकि खबरें आई कि रणबीर कपूर ने महेश भट्ट से मांगा बेटी का हाथ। खबरों के अनुसार रणबीर महेश भट्ट की मुलाकात शादी की तरफ बढ़ाया गया एक कदम हो सकता है। 2020 में दोनों शादी करने की खबरें हैं। शादी की खबरों के बीच 11 अगस्त को आलिया कैमरे में तब कैद हो गई जब वो अपनी मां सोनी राजदान के साथ लंच करने घर से निकली थी। वहीं आलिया जल्द ही पहली बार म्यूजिक वीडियो प्राडा के साथ म्यूजिक इंडस्ट्री की दुनिया में कदम रखने वाली है। इससे रिलेटेड आलिया ने प्राडा का फर्स्ट लुक अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर शेयर की। पाकिस्तानी महिला ने पूछा, युद्ध को प्रोत्साहन क्यों? priyanka chopra का जवाब, माफ कीजिए, मैं देशभक्त हूँ। ब्यूटीकॉन फेस्टिवल 2019 में प्रियंका बैठे ऑडियंस को संबोधित कर रही थी कि तभी एक पाकिस्तानी महिला ayesha malik ने प्रियंका से चिल्लाकर बात की। जवाब में महिला से आवाज नीचे करने को कहा। दोनों का ये वीडियो हुआ viral।
Hi, Priyanka.
Hi, what's your name?
Aisha.
Hi, Aisha.
So it was kind of hard hearing you talk about humanity because as your neighbor, a Pakistani, I know you're a bit of a hypocrite because you tweeted on February 26th, Jai Hind, hashtag Indian Armed Forces. You are a UNICEF ambassador for peace, and you're encouraging nuclear war against Pakistan. There's no winner in this. As a Pakistani, millions of people like me have supported you in your business of Bollywood, and you want nuclear war.
I hear you. Whenever you're done venting. Okay, cool. So, I have many, many friends. Thanks, girls. I have many, many friends from Pakistan, and I am from India, and war is not something that I'm really fond of, but I am patriotic. So I'm sorry that if I hurt sentiments to people who do love me and have loved me, but I think that all of us have a sort of middle ground that we all have to walk, just like you probably do as well. The way you came at me right now, girl, don't yell. We're all here for love. Don't yell.